श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। इस चैनल पर हम आपको गुरुजी पंडित pradeep mishra जी के द्वारा बताए गए उपाय आसान भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं, साथ ही वीडियो के माध्यम से आपको उपाय करके भी दिखाते हैं। कल है 26 जनवरी 2024, दिन है शुक्रवार का, और कल के दिन से ही माघ का महीना शुरू हो रहा है। माघ का महीना बहुत ही पावन महीना कहलाता है और इस माघ के महीने में स्नान का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। गुरुजी पंडित pradeep mishra जी ने भी माघ के महीने का स्नान का महत्व बताते हुए अभी पिछली जो कथा हुई थी उसमें गुरुजी ने एक उपाय बताया था, वो भी हम आपको इसी वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। साथ ही गुरुजी ने बेलपत्र चढ़ाने के कई प्रकार के नियम बताए हैं जिनसे हमें क्या-क्या लाभ देखने को मिलता है। धन संपदा हम एक बेलपत्र को किस तरीके से अर्पित करें कि जिससे हमारे घर के भंडार हमेशा के लिए भरे रहें। इसके अलावा जब आप कल शिवालय जाएँ, शिव मंदिर जाएँ, तो आप जो जल कलश ले जा रहे हैं उस जल कलश के अंदर आपको एक चीज़ डालना है और फिर आपको वो जल शंकर भगवान की शिवलिंग पे अर्पित करना है। उससे आपको क्या लाभ देखने को मिलेगा। माघ महीने का पहला दिन है तो इस दिन से आप अपना नियम बना लीजिए। यदि इस माघ के महीने में आप कभी गंगा नदी के तट पर पहुंच रहे हैं या किसी अन्य पवित्र नदी के तट पर पहुंच रहे हैं तो आपको एक छोटा सा प्रयास करना है। आपको नदी के आसपास कोई भी कंकड़ मिल जाता है तो आपको उस कंकड़ को रख देना है और नदी के उसी जल से आपको अपने हाथ में जल लेना है और 7 बार उस जल को हर हर महादेव बोलते हुए या नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए हाथ की अंजनी का जल उस कंकड़ के ऊपर छोड़ देना है। ऐसा आपको 7 बार करना है। मतलब आपको पहले हाथ में अंजनी में जल लिया, हर हर महादेव किया और छोड़ दिया। फिर दूसरी बार आपने हाथ की अंजनी में जल लिया, हर हर महादेव बोला और छोड़ दिया। ऐसे करके आपको 7 बार करना है। यदि आपको वहाँ पर कंकड़ ना मिले तो ऐसी स्थिति में वहाँ की बालू जो होती है, मिट्टी जो होती है, वहाँ पर आपको शिवलिंग नुमा आकृति बना लेना है और फिर उस शिवलिंग नुमा आकृति में आपको 7 बार इसी तरीके से अंजनी का जल छोड़ देना है हर हर महादेव बोलते हुए। यदि आपको बालू रेत भी नहीं मिलती है तो जिस नदी में आप स्नान कर रहे हैं, जिस भी पवित्र नदी में स्नान कर रहे हैं, माँ गंगा का स्मरण करते हुए अपने हाथ में 7 बार जल लीजिए और इसी तरीके से आपको हर हर महादेव बोलते हुए छोड़ देना है उसी नदी में। मतलब आप खड़े हैं वहीं पे नदी के अंदर और आपने अंजनी में थोड़ा सा जल लिया और हर हर महादेव किया और छोड़ दिया। इस तरीके से आपको 7 बार करना है। माघ के महीने में किया गया पुण्य आपको अधिक गुना में प्राप्त होता है और आपकी कामना माँ गंगा की कृपा से ज़रूर पूरी होती है। अब बढ़ते हैं अगले दूसरे उपाय की ओर। यदि आप शिव मंदिर पहुंच गए और आपका किसी दिन मन करता है कि काश कि मैं 108 बेलपत्र शिवलिंग पे अर्पित कर सकूं, या हमें कभी-कभी 108 बेलपत्र नहीं मिल पाती हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, आपके पास जो भी बेलपत्र है बस ध्यान रखिए वो बेलपत्र कहीं से खंडित नहीं होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। आपको कल के दिन शिव मंदिर जाना है और एक बेलपत्र आपको ऐसी लेना है जो पूरी तरीके से पूर्ण हो, उसकी पूरी पत्ती अच्छे से बनी हुई होनी चाहिए। इसके बाद उस बेलपत्र की जो बीज वाली पत्ती होती है उसमें जो डंडी लगी हुई होती है उस डंडी को हमें पकड़ते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए शंकर भगवान की शिवलिंग पे अर्पित कर देना है।
ध्यान रखिए, जो सबसे ऊपर वाली पत्ती होती है उसमें जो डंडी लगी होती है उसको आपको पकड़ना है, नीचे के छोर को नहीं पकड़ना है। जो बीज वाली पत्ती की डंडी होती है उसको पकड़ना है और अंगूठे के पास वाली उंगली उसमें स्पर्श ना करे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जब भी हम शिवलिंग पर कोई भी सामग्री, बेलपत्र है, धतूरा है, चावल है, अक्षत है, जो भी चीज़ आप अर्पित करते हैं उसमें हमेशा ध्यान रखिए कि अंगूठे के पास वाली उंगली उसमें स्पर्श नहीं होना चाहिए। जब आप उस बेलपत्र को अर्पित कर देंगे तो जो बेलपत्र की डंडी है वो जलधारी की ओर करते हुए अर्पित कर दें, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ऐसा करने से आपको 108 बेलपत्र अर्पित करने का फल प्राप्त होता है और माघ का महीना वैसे ही पुण्यकारी महीना कहलाता है, तो इस महीने में यदि आप एक बेलपत्र इस तरीके से अर्पित करते हैं तो आपको अधिक गुना में फल प्राप्त होता है। कल 26 जनवरी माघ महीने का पहला दिन है, तो इस उपाय को आप ज़रूर कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगले तीसरे उपाय की ओर। अगर आपका पैसा कहीं फंस गया है और वो मिल ही नहीं रहा है, या आपका पैसा कहीं अटक गया है, या आपने किसी को उधार दे दिया है पर वो लौटा नहीं रहा है, या एकाएक घर में शादी आ गई है, विवाह आ गया है, या नौकरी के लिए या व्यापार के लिए पैसा नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, बेलपत्र की जो दो पत्ती होती हैं, नीचे की जो दो पत्ती होती हैं, एक ऊपर की जो पत्ती उसको छोड़ दें, नीचे की जो दोनों पत्तियां लगी होती हैं उन दोनों पत्तियों को आपको पकड़ते हुए शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है और इसके बाद एक कलश जल अर्पित कर देना है। ये उपाय आप कल माघ महीने के पहले दिन कर सकते हैं। बस आपको एक बेलपत्र के नीचे की दोनों पत्तियों को पकड़ते हुए अपने हाथों से शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र अर्पित कर देना है। बेलपत्र की जो डंडी है वो जलधारी की ओर करें और इसके बाद एक कलश जल श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए, और जो पैसा आपका गया है या कोई लौटा नहीं रहा है या एकदम से अचानक आपको पैसों की आवश्यकता पड़ रही है, तब आपको इस उपाय को करना है। 20 से 22 दिन में कुबेर भंडारी आपका हाथ पकड़ ही लेंगे, यह निश्चित है। आपकी परेशानी निश्चित ही दूर हो जाएगी। बढ़ते हैं अगले चौथे उपाय की ओर। कुबेर को धन देने वाले कौन हैं? गुरुजी ने एक बार बताया था कथा में कि कुबेर को धन देने वाले कुबेरेश्वर महादेव हैं, कुबेर भंडारी हैं। और नारायण ने एक बार माता लक्ष्मी से पूछ लिया कि तुम्हारे पास इतनी संपदा कहाँ से आती है? तो माता लक्ष्मी ने कहा, मेरे माता पिता ने सिखाया है कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना चाहिए। तो मैं एक बेलपत्र को लेकर बीज वाली पत्ती को स्पर्श करते हुए कुबेर को लेकर भोलेनाथ का आह्वान करती हूँ और वो जो मुझे प्रदान करते हैं वो मैं जनमानस के कल्याण के लिए आगे वितरण कर देती हूँ। इसके बाद गुरुजी ने बताया है कि धन प्राप्ति के लिए बेलपत्र की बीज वाली पत्ती को छोड़कर बची हुई दोनों पत्तियों को पकड़ते हुए लक्ष्मी, कुबेर और भोलेनाथ का स्मरण करते हुए शिवलिंग पर अर्पित कर देते हैं तो धन प्राप्ति, लक्ष्मी प्राप्ति के योग जरूर बनते हैं। आपको बेलपत्र की जो नीचे की दोनों पत्तियां हैं उसको पकड़ते हुए माँ लक्ष्मी का स्मरण करना है, कुबेर का स्मरण करना है और भोलेनाथ का स्मरण करते हुए, इन तीनों का स्मरण करते हुए वो बेलपत्र आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपको धन प्राप्ति के, लक्ष्मी प्राप्ति के योग बनते हैं, ये निश्चित है। ये विशेष उपाय आप कल 26 जनवरी और शुक्रवार का दिन है जो कि माता लक्ष्मी को समर्पित है, तो इस दिन आप इस विशेष उपाय को ज़रूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले पांचवें उपाय की ओर।
कल है 26 जनवरी, माघ महीने का पहला दिन है। तो जब आप शंकर भगवान के शिवलिंग पर एक कलश जल करें तो घर में सबसे पहले आप जब जल कलश तैयार करें तो उसके अंदर आपको एक कमल गट्टा डाल लेना है। यदि आपको कमल पुष्प मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप कमल गट्टा डाल लीजिए। कमल गट्टे का जल जब हम महादेव को अर्पित करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, क्योंकि कमल गट्टा माँ लक्ष्मी का प्रतीक होती हैं। इससे भी हमारे घर में धन संपदा प्राप्ति के योग बनते हैं। तो बस आपको एक कमल गट्टा अपने जल कलश के अंदर डाल लेना है और इसके बाद उस कमल गट्टे का जल शंकर भगवान के शिवलिंग पे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अर्पित कर देना है। और फिर जलाधारी से आ रहे जल को अपने जल कलश के अंदर झेल लीजिएगा और वो जल अपना व्यापार व्यवसाय वाली जगह पर ज़रूर सिंचन कीजिएगा। साथ ही अपने घर के द्वार पर उस जल का सिंचन ज़रूर कीजिएगा। ऐसे करने से माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करती हैं और माता लक्ष्मी की आवक, पैसों की आवक आपके घर में होने लगती है। अब बढ़ते हैं अगले छठवें उपाय की ओर। अगर आपके पास कोई सामग्री नहीं है, बस आप एकाएक शंकर भगवान के शिव मंदिर पहुंच गए हैं, आपके पास जल भी नहीं है, आपके पास ना चंदन है, ना अक्षत है, ना धतूरा है, ना आपके पास दिया है लगाने के लिए, तो आपको भोलेनाथ पर ही चढ़ी हुई बेलपत्र को अपने हाथ में लेना है। शंकर भगवान शिवलिंग पर जो भी बेलपत्र चढ़ी हो बस आपको उसे उठा लेना है और उस बेलपत्र को हाथ में लेते हुए दोनों हाथों से ऐसे स्पर्श करते हुए कामना करनी है। बेलपत्र की बीज वाली पत्ती को फिर पकड़ते हुए उस बेलपत्र को शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। तो हमें शिवलिंग पर चंदन, एक लोटा जल, अक्षत, धतूरा सब अर्पित करने का फल प्राप्त हो जाता है। ये विशेष उपाय आप कल 26 जनवरी के दिन कर सकते हैं। आज के इन उपायों से जुड़े मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा। साथ ही अपने परिवार वालों के साथ भी शेयर कीजिएगा।